हेलो दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता ही है, आज से ipl के ऑक्शन शुरू हो रहे हैं जो चलेंगे आज यानी कि 12 फरवरी और 13 फरवरी को। तो चलिए नज़र डालते हैं इस बार के ipl कौन से प्लेयर्स हैं जिन पर बेस प्राइस 2 करोड़ रखी गई है और सारे टीम्स की नज़र होगी। जैसा कि आप लोग जानते ही है, इस बार ipl में 8 की जगह 10 टीम्स हो चुकी है ahmedabad और लखनऊ के आने के बाद। तो चलिए एक नज़र डालते हैं उन खिलाड़ियों पर जिनकी बेस प्राइस 2 करोड़ रखी गई है और सारे टीम्स की नज़र उन पर रहेगी। तो पहले अगर हम देखें, यहाँ पर 1214 प्लेयर्स है जिन्होंने साइन किया है ऑक्शन के लिए और जिनमें से 318 है ओवरसीज़ प्लेयर यानी कि बाहर के देशों के प्लेयर्स। तो पहले हम लोग नज़र डाल लेते हैं इंडियन प्लेयर्स पर, जिनको हम कह सकते हैं कि सभी टीम्स खरीदना चाहेंगी। तो पहले नंबर पर आते हैं, यहाँ पे देखिए रविचंद्रन अश्विन। रविचंद्रन अश्विन की बेस प्राइस 2 करोड़ रखी गई है और उन पर चेन्नई की नज़र रह सकती है और साथ ही जो नए टीम से ahmedabad और लखनऊ उनकी भी नज़र रह सकती है। इसके बाद आते हैं युजवेंद्र चहल। चहल को इस बार आरसीबी ने रिलीज़ कर दिया है, लेकिन फिर भी आरसीबी उनको दोबारा से खरीदना चाहेगी। साथ ही क्योंकि अभी हाल ही में उनका प्रदर्शन बहुत ही अच्छा रहा है जो वेस्ट इंडीज़ की सीरीज़ है उसमें, तो मुंबई इंडियंस भी उनको खरीदना चाह सकती है और साथ ही जो नई टीम है लखनऊ, लखनऊ भी चहल के साथ जा सकती है, उनको खरीद सकती है। इसके बाद आते हैं दीपक चहर। दीपक चहर पर भी सभी की नज़र रहेगी। इसके बाद आते हैं शिखर धवन। शिखर धवन को दिल्ली ने रिलीज़ कर दिया है, लेकिन दिल्ली दोबारा से उनको खरीदना चाहेगी और साथ ही केकेआर और जो नई टीम से वहाँ पर भी शिखर धवन को खरीदना चाह सकते हैं वो लोग। साथ ही देवदत्त पडिक्कल, इनको भी आरसीबी ने इस बार रिलीज़ कर दिया है, लेकिन आरसीबी दोबारा से इनको खरीदना चाहेगी और साथ ही जो नए टीम से और केकेआर और पंजाब किंग्स ये भी इन पर नज़र बनाए रखेंगे। साथ ही यहाँ पर भारतीय प्लेयर्स में है भुवनेश्वर कुमार, ईशान किशन जिनको मुंबई ने इस बार रिलीज़ कर दिया है, दिनेश कार्तिक जो एक विकेट कीपर बल्लेबाज हैं और साथ ही केकेआर के कप्तान भी रह चुके हैं। और यहाँ पे श्रेयस अय्यर एक ऐसे प्लेयर है जिन पर केकेआर की नज़र रहेगी, खासकर कैप्टनसी ऑप्शंस के लिए। और साथ ही यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो आरसीबी का कप्तान अभी कोई नहीं है क्योंकि विराट कोहली ने कप्तानी छोड़ दी है आरसीबी की भी। तो अगर आरसीबी भी मतलब कप्तानी की तरफ देखें तो श्रेयस अय्यर के पीछे जा सकती है। साथ ही यहाँ पे कृणाल पांड्या है जिनको ऑब्वियसली हार्दिक पांड्या उनके पीछे जाएंगे यानी कि ahmedabad, और साथ ही चेन्नई भी इनके पीछे जा सकती है। इसके बाद आते हैं लॉर्ड शार्दुल ठाकुर, सुरेश रैना जिनको चेन्नई ने रिलीज़ कर दिया है, लेकिन दोबारा से चेन्नई इनको खरीद सकती है, इसके बहुत ही ज़्यादा चांसेस है। साथ ही अंबाती रायडू को भी चेन्नई फिर से ले सकती है या फिर अगर हम लोग देखें तो पंजाब किंग्स भी इनके पीछे जा सकते हैं। इसके बाद हर्षल पटेल है, मोहम्मद शमी को केकेआर उनके पीछे जा सकती है क्योंकि वो वेस्ट बंगाल के ही लोकल वहाँ पे प्लेयर है और साथ ही अभी हाल ही में बहुत ही अच्छे फॉर्म में है। रॉबिन उत्तपा के पीछे राजस्थान रॉयल्स जा सकती है, साथ ही पंजाब किंग्स भी जा सकते हैं। उसके बाद आते हैं उमेश यादव। इसके बाद अगर हम नज़र डालें ओवरसीज़ प्लेयर्स पर तो यहाँ पर नेथन कुल्टर नील जो कि ऑस्ट्रेलियन एक हम लोग ऑलराउंडर ही कह सकते हैं उनको, साथ ही एस्टन एगार ये भी एक ऑलराउंडर है ऑस्ट्रेलिया से, और पैट कमिंग्स जिन्होंने हाल ही में जो एशेज सीरीज़ हुई है इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच उसमें काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया है और इनके पीछे सभी टीम्स जा सकती है, खासकर के के आर अगर हम देखें राजस्थान रॉयल्स या फिर जो नई टीम्स है वो दोनों टीम्स भी इनके पीछे जा सकती है। इसके बाद अफगानिस्तान के मुजीब जादरान, ऑस्ट्रेलिया के जॉश हेजलवुड, मिचेल मार्श और स्टीव स्मिथ। स्टीव स्मिथ के पीछे आरसीबी जा सकती है क्योंकि उनको अगर एक कप्तानी ऑप्शन चाहिए तो या फिर वो श्रेयस अय्यर के पीछे जाएंगे या फिर स्टीव स्मिथ के पीछे जाएंगे। इसके बाद मैथ्यू वेड जिन्होंने वर्ल्ड कप के फाइनल में बहुत ही धमाकेदार प्रदर्शन किया था, उनके पीछे काफ़ी सारे टीम्स जा सकती है क्योंकि वो एक विकेट कीपर ऑप्शन भी हैं और साथ ही एक बहुत ही धाकड़ बल्लेबाज भी हैं। साथ ही यहाँ पर डेविड वार्नर जिन पर हमेशा से सबकी नज़र रहती है ipl में और जो हर ipl में कंसिस्टेंटली अच्छा प्रदर्शन करते हैं। साथ ही एडम ज़ैम्पा, बांग्लादेश के शकीब उल हसन और मुस्तफिजुर। इसके बाद इंग्लैंड के सैम बिलिंग्स और शाकिब महमूद, इन पर भी सभी की नज़र रहेगी। इसके बाद अगर हम लोग देखें मार्क वुड अभी हाल ही में अच्छे फॉर्म में है, तो जिनको भी एक फास्ट बॉलर ऑप्शन चाहिए जिस टीम को भी, वो मार्क वुड के पीछे तो ज़रूर जाएगी। साथ ही चेन्नई जा सकती है क्रेग ओवरटन के पीछे क्योंकि एक ऑलराउंडर ऑप्शन उनको मिलेगा। साथ ही आदिल रशीद अभी अच्छे फॉर्म में है और हम देखें तो जेसन रॉय भी अभी जो पाकिस्तान में जो पीएसएल हो रही है उसमें भी काफ़ी अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं, तो इनके पीछे भी काफ़ी सारे टीम जा सकती है। खासकर अगर हम लोग देखें sunrisers हैदराबाद, केकेआर और lucknowsupergiants. इसके बाद इंग्लैंड के डेविड विली है, ट्रेंट बोल्ट हमेशा से एक हॉट प्रॉपर्टी रहते हैं और मुंबई फिर से इनको रिटेन कर सकती है, मतलब फिर से खरीद सकती है क्योंकि ऑलरेडी उन्होंने रिलीज तो कर दिया है लेकिन दोबारा से ले सकते हैं। इसके बाद आते हैं क्रिस जॉर्डन जो कि इंग्लैंड के हैं। साथ ही आते हैं हमारे लॉकी फर्ग्यूसन जो कि न्यूजीलैंड के बहुत ही अच्छे एक बॉलर हैं। साथ ही विकेट कीपर बल्लेबाज क्विंटन डी कॉक काफ़ी अच्छे फॉर्म में हैं। साउथ अफ्रीका के ही मर्चेंट डी लैंगे ये भी एक अच्छे बॉलर हैं। साथ ही फाफ डुप्लेसी इनको फिर से चेन्नई दोबारा से खरीद सकती है क्योंकि जो पिछला सीज़न हुआ था उसमें ऋतुराज गायकवाड़ और फाफ ने बहुत ही अच्छा एक ओपनिंग स्टार्ट दिया था चेन्नई को लगभग हर मैच में। साथ ही साउथ अफ्रीका के कागिसो रबादा और इमरान ताहिर, इन पर भी सभी की नज़र रहेंगी। और हाल ही में जो प्रदर्शन किया है वेस्ट इंडीज़ के फाबियन एलन ने, जो दूसरा वनडे था जिसमें फाबियन एलन ने बहुत ही अच्छा बल्ले और गेंद दोनों से ही प्रदर्शन किया था, तो उनके पीछे भी काफ़ी सारे टीम्स जा सकती है। इसके बाद ड्वेन ब्रावो, जिनको चेन्नई फिर से ले सकती है अगर उनको दोबारा से ड्वेन ब्रावो की आवश्यकता होगी। और साथ ही जो एविन लुइस है वेस्ट इंडीज़ के ओपनर, उन पर भी काफ़ी सारे टीम्स की नज़र रहेगी। तो यही थे वो प्लेयर्स जिन पर मतलब सभी टीम्स की नज़र रहेगी और जिनका बेस प्राइस दो करोड़ है। लेकिन इनमें से काफ़ी सारे प्लेयर्स ऐसे हैं जो दो करोड़ पर तो जाएंगे ही नहीं, उनकी प्राइस सात, आठ, दस या फिर बारह, तेरह करोड़ भी हो सकती है। तो देखते हैं ऑक्शन में क्या होता है। जय हिंद।